कौन कहता है बगवान आते नहीं, द्रोपती की तरह हम बुलाते नहीं कौन कहता है प्रभु प्रेम करते नहीं, गोपियों की तरह हम निभाते नहीं और यह नहीं सोचना कि हम रोज जब करते हैं, ओम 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 बापु जल्दी बहार आओ, बापु जल्दी बहार आओ, तो बापु क्यों नहीं आते हैं, तो बापु जी को आपकी प्रातना सुखार हो रही है, लेकिन अच्छी लग रही है, इसलिए कहते हैं थोड़ी और होने थोड़ी और होने दो, एक कहानी सुनिये, एक सेट अपने गर पे खड़ा था उपर, भंगले पर, नीचे से एक बिखारी बजन गा रहा था, सेट को आवा जा रही थी, बजन अच्छे लग रहे थे, एक बजन, दूसरा बजन, सेटानी ने कहा, जब बजन अच्छा लग रहा है, तो उसको कुछ दे दो, तो सेट ने बुला, हाँ दूँगा, दूँगा, लेकिन बजन चलने दो, सेटानी ने थोड़ी दिर कबाद फि उससे जदा दूँगा, लेकिन थोड़े बजन सुनने दो, ऐसे ही हमारी प्रातना भी गुरु चर्णों में स्विकार हो रही है, और अच्छी लग रही है, लेकिन बापू कहते थोड़ा और होने दो, थोड़ा और होने दो, क्योंकि बाहर जब आऊंगा, तो ऐसे दूम स कितने आगे बढ़े हैं, बापू जी अब हमको जैसा छोड़के गए थे, उससे आगे बढ़े हैं कि पीछे आए हैं, मैंने एक देट दो साल पहले मैसेज विजवाया था, कि मेरे को दर्शन करने की इच्छा है, बापू जी का पता है क्या है अब उत्तर, बापू जी ने कॉलेज की पढ़ाई करें, ठीक है हमारे अंदर प्रीत होनी चाहिए, हमारा संकल्ब भी होना चाहिए, लेकिन संकल्ब उतना ही होना चाहिए, जितना हमारे गुरू के कारे में विग्णन आ है, हमारे गुरू का देवी कारे है, जिस कारे के लिए वे दरा पर अवतार लेक वे आते हैं भवरोग मिटाने के लिए वे आते हैं जनम मरन मिटाने के लिए ये चोटी मोटी बातों के लिए नहीं आते हैं वे तो आते हैं इस काम के लिए फिर भी बापुजी की असीम किरपा है के साथ भी ये भी चलता रहता है परसाद देना लेना पेट में दरद वा ये तो सचमुच में अपने आपको हम बागयशाली समझें कि ऐसे पूझ्य नाराण साईंजी, ऐसे बापु जी धरा पर अवतरित हैं अब आरे भीच हैं और हमको सत्संग ज्यान दे रहे हैं आज हम ये सोच रहे हैं कि बापु जी बाहर आएंगे तो हमारा कल्यान होगा हमको सत्संग मिलेगा लेकिन उन कैदियों का कल्यान कौन करेगा जहां आज गए हैं क्या केवल बापु हमारे हैं अरे बापु तो पूरे विश्व के हैं